आज के इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास ट्वेल्थ की History Chapter है हमारा तेरहवां, सेकंड पार्ट महात्मा गांधी वाला Chapter है। टेलीग्राम ग्रुप अगर आपने नहीं ज्वाइन किया तो आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। Class twelfth E S P new group आपको टेलीग्राम ऐप में सर्च करना है, आपको ग्रुप मिल जाएगा। और आप एम सी क्यू टेस्ट देना चाहते हैं तो आप हमारी एकलव्य ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड करें, वहाँ पे आपको क्विज में जाना है, क्विज सेक्शन में आपको खूब सारे टेस्ट मिल जाएंगे अलग-अलग सब्जेक्ट के, आप वहाँ से एम सी क्यू टेस्ट दे सकते हैं। चलिए टॉपिक को शुरू करते हैं। पहले हम Part-1 का थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। Part-1 में हमने पढ़ा कि 1915 के बाद जब महात्मा गांधी इंडिया आए, भारत आए, तो क्या बदलाव हुए, क्या क्या मतलब उनके साथ हुआ। तो 1916 का bhu का भाषण आपको याद होगा इनका, जहाँ से ये जाने जाने लगे थे। 1917 में चंपारण की घटना भी आपको याद होगी, चंपारण का आंदोलन, जहाँ से ये और ज़्यादा प्रसिद्ध हुए। 1918 में खेड़ा और अहमदाबाद की घटना भी आपको याद होगी अगर आपने लास्ट पार्ट देखा है तो। 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड भी आपने देख लिया था। उसके बाद फिर आपने असहयोग आन्दोलन 1920-21 के समय पढ़ा था, असहयोग आन्दोलन। फिर आपने 1922 के आसपास चौरी चौरा घटना भी पढ़ी होगी, लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था किस प्रकार से आंदोलन वापस लेना पड़ा था। ठीक है, तो ये सारा का सारा हम Part-1 में पढ़ चुके हैं। तो चलिए इसको थोड़ा कंटिन्यू करते हैं और आगे समझते हैं। नमक सत्याग्रह जो है मैं आपको बताऊंगा, पर उससे पहले एक बेसिक टॉपिक हम देख लेते हैं। देखिए क्या हुआ, असहयोग आन्दोलन जो था उस दौरान ये जो चौरी चौरा वाली घटना हो गई थी और उसके बाद फिर गांधी जी को जेल में भी डाल दिया गया था। ठीक है, तो ये सब हम लास्ट वीडियो में पढ़ चुके थे। तो ये जो आंदोलन हुआ ये समाप्त हुआ आंदोलन, इसके कई वर्ष बाद तक महात्मा गांधी जो थे वो अपने आप को समाज सुधार वाले कामों में लगा के रखे हुए थे, यानी वो समाज सुधार के कार्य कर रहे थे। 1928 में उन्होंने राजनीति में दोबारा प्रवेश करने का सोचा। 1928 में जब वो राजनीति में आ रहे थे उसी समय में एक Simon commission वाली घटना भी हो गई जो महत्वपूर्ण थी। तो देखिए Simon commission वाली घटना क्या है इसे समझिए। आपकी NCERT में बहुत ही कम शब्दों में आपको दे रखा है, समझ नहीं पाओगे अगर आप NCERT से समझोगे तो। थोड़ा सा बैकग्राउंड समझिए फिर आपको याद हो जाएगा हमेशा के लिए। देखिए Simon commission क्या था, इसको समझने से पहले आपको एक एक्ट के बारे में समझना पड़ेगा। देखिए क्या हुआ, 1919 में एक भारत सरकार अधिनियम आया था 1919 में, जिसको मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी हम जानते हैं। तो ये जो आंदोलन आया था इसमें कुछ सुधार की बातें की गई थी। हालांकि सुधार क्या हुए क्या नहीं हुए ये बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पे एक, एक बात डिसाइड हो गई थी 1919 के समय के बाद। बात क्या डिसाइड हो गई थी कि ये जो सुधार हम लेकर आ रहे हैं 10 साल के बाद हम इसको रिव्यू करेंगे, यानी 10 साल के बाद हम इसकी जांच करेंगे और हम देखेंगे कि जो भी हमने ये रूल लागू करे हैं क्या ये सक्सेस हो पाए या नहीं हो पाए। ठीक है, ये पहले से ही डिसाइड हो गया था कि 10 वर्ष बाद हम सुधारों की जांच करेंगे। और ये जो सुधार थे केवल नाम के सुधार थे, भारतीयों को इसका फ़ायदा नहीं था। भारतीय जनता और कांग्रेस जो थी मांग कर रही थी कि सुधार करवाओ और इन चीज़ों को ठीक करो, भारतीय इस सुधार वाली व्यवस्था से संतुष्ट नहीं थे क्योंकि भारतीयों को कोई फ़ायदा नहीं था। इसी के लिए ये Simon commission आया था। Simon commission बन तो 1927 में ही गया था, लेकिन भारत में 1928 में आया। इसके जो अध्यक्ष थे उनका नाम था जॉन साइमन। अब जॉन साइमन इसका, इनका जो नाम है इसी के आधार पर इसको Simon commission हम कहते हैं। अब देखिए विरोध क्यों हुआ भारत में इसका, और बड़े लेवल पे विरोध हुआ। आखिर विरोध होने का कारण जो था वो ये कारण था कि इसमें जो सात सदस्य थे वो सातों के सात अंग्रेज़ थे, यानी कि सात मेंबर और सारे के सारे अंग्रेज। तो भारतीयों का ये कहना था कि ये जो हम यहाँ पे सुधार की बातें करने आ रहे हैं ये अंग्रेज, ये तो हैं तो ये इंग्लैंड के, वहीं पे रहते हैं, वहीं के संसद के सदस्य हैं। अब ये भारत में ये जो देखने के लिए आ रहे हैं ये क्या भारत को समझेंगे, जब ये भारत में रहते ही नहीं है, भारत को जानते ही नहीं है, तो जैसा इनको अंग्रेज बताएंगे वैसा ही समझेंगे। भारतीय भी तो होना चाहिए, जैसे इनके सात मेंबर हैं, इसमें से एक, एक मेंबर ही सही, दो मेंबर ही सही, इंडियन भी तो रख लेते, तो इंडियन कोई नहीं रखा, सारे के सारे अंग्रेज। इसलिए भारतीय विरोध कर रहे थे इस Simon commission का। विरोध जो हुआ वो केवल एक दो जगह पे नहीं हुआ, बहुत उत्तर भारत में काफ़ी जगह पे आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो देखते हैं, चल चलिए इसे समझिए। दक्षिण भारत की तरफ चलें तो बम्बई साइड में आप देखोगे वहाँ पे आंदोलन हो रहा था। अगर आप पूर्व की तरफ जाओगे तो कलकत्ता में विरोध प्रदर्शन चल रहा था। यहाँ पे नारे चल रहे थे कि Simon commission वापस जाओ, साइमन वापस जाओ, गो बैक साइमन, ऐसे नारे चल रहे थे। लोगों ने काले झंडे दिखाए। सुभाष चंद्र बोस जो थे कलकत्ता में विरोध कर रहे थे। लखनऊ में जवाहरलाल नेहरू और जीबी पंत विरोध कर रहे थे। लाहौर में भगत सिंह की जो संगठन था नौजवान भारत सभा, इसके द्वारा विरोध किया जा रहा था Simon commission का। और लाला लाजपत राय जो थे वो नेतृत्व कर रहे थे। ठीक है, लाला लाजपत राय जो थे नेतृत्व कर रहे थे। लेकिन यहाँ पे एक घटना ऐसी हो गई जिससे जो इम्पोर्टेंट है आपको ध्यान रखनी है। हुआ क्या कि जो अंग्रेज पुलिस अफसर थे उन्होंने परमिशन दे दी थी कि जो भी भारतीय विरोध कर रहा है उस पर हमला करो, उसे मारो। तो ऐसे में पुलिस जो थी उन्होंने लाला लाजपत राय पर लाठी से हमला कर दिया, उनको घायल कर दिया बहुत बुरी तरीके से। लाला लाजपत राय ने उस समय में स्टेटमेंट दी कि मेरे सर पर पड़ने वाला लाठी का हर एक प्रहार अंग्रेज़ों की ताबूत की आखिरी कील साबित होगा। ठीक है, ऐसा इन्होंने कहा था। कुछ दिनों के बाद लाला लाजपत राय जो थे इनकी मृत्यु हो गई और मुस्लिम लीग जो थी उसकी तरफ से जिन्ना के नेतृत्व में भी Simon commission का विरोध चल रहा था। ये जो लाला लाजपत राय की मृत्यु हुई, इनकी हत्या हुई, इसका बदला फिर बाद में भगत सिंह और उनके द्वारा लिया गया था। ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस में आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है कि कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन। अब लाहौर अधिवेशन में इंपॉर्टेंट दो बातें क्या था कि जवाहरलाल नेहरू जो थे उनको अध्यक्ष बना लिया गया, इंपॉर्टेंट है याद रखो। दूसरा, पूर्ण स्वराज की घोषणा कर दी गई कि पूरी आज़ादी चाहिए चाहिए। और यहीं पे देखिए 26 जनवरी 1930, अगर हम बात करें 1930 की तो 26 जनवरी 1930 को अलग-अलग जगह पर झंडा फहराकर देशभक्ति गीत गाकर स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था। देश नहीं आज़ाद हुआ ये ध्यान रखें, पर स्वतंत्रता दिवस 26 जनवरी 1930 को अलग-अलग जगह पे मनाया गया। तो ये पॉइंट आपको बिल्कुल पढ़ते हुए चलना है। अब बात करते हैं हम अपने मेन टॉपिक की, नमक सत्याग्रह। क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से काफ़ी।
स्वतंत्रता दिवस मनाए जाने के तुरंत बाद गांधी जी ने एक घोषणा कर दी। इन्होंने कहा कि अंग्रेजों के द्वारा एक कानून है, नमक पर, नमक उत्पादन पर रोक, यानी कि कोई भी भारतीय नमक नहीं बना सकता। वो नमक कहाँ से खरीदेगा? वो अंग्रेजों से खरीदेगा या फिर आप कहो मार्केट से खरीदेगा, ठीक है। और मार्केट में जो नमक बिकता है वो कैसा बिकता है? ज़्यादा कीमत पे बिकता है। यानी कि गांधी जी का कहना था कि ये जो नमक है ये हर घर में इस्तेमाल होता है और सरकार जो है इसको ऊंचे दाम पे बे, बेच लोगों को खरीदने के लिए मजबूर कर रही है, जबकि लोगों का हक होना चाहिए कि वो नमक को बना सकें। यानी ये कानून जो है ये गलत है और मैं इस कानून के खिलाफ क्या करूँगा, आंदोलन करूँगा। महात्मा गांधी ने ये कह दिया। अब देखिए शुरू में ये जो आंदोलन था इसकी बात लॉर्ड इरविन तक पहुँच गई, उनको सूचना दी गई, पर उन्होंने इसको इग्नोर करा क्योंकि वो इसके महत्व को नहीं समझ पाए उतना ज़्यादा। वो नहीं समझ पाए कि आंदोलन कितना विशाल हो जाएगा। 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने साबरमती में अपने आश्रम से समुद्र की ओर यात्रा शुरू कर दी। तीन हफ्ते के बाद वो पहुंच गए अपने डेस्टिनेशन पे। वहाँ पे क्या करा उन्होंने, समुद्र किनारे उन्होंने मुट्ठी भर नमक बनाया और खुद को कानून की नज़र में अपराधी बना लिया। ठीक है, देश के अलग अलग जो जगह पे ये आंदोलन होने लगे थे, लोग उनके सपोर्ट में आने लगे थे। नमक सत्याग्रह में क्या हुआ, लोग गांधी जी के साथ हो गए। आंदोलन को बड़ा देख अंग्रेजों ने लगभग साठ हज़ार लोगों को गिरफ्तार किया, ठीक है, और साथ में गांधी जी को भी गिरफ्तार कर लिया, क्योंकि आंदोलन के जो मुखिया थे या मेन थे लीडर वो महात्मा गांधी थे और इनके सपोर्ट में जो लोग थे उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ आपको समझनी है कि अंग्रेज जो थे उन्होंने अपने जो पुलिस अफसर थे जो उनको जासूस बना के लगा रखा था महात्मा गांधी के इस आंदोलन पे नज़र रखने के लिए, तो वो नज़र रखते थे और जो जो हो रहा था वहाँ पे उसकी रिपोर्ट बनाते थे और अपने बड़े अधिकारियों को सौंपते थे। तो देखिए रिपोर्ट क्या थी, रिपोर्ट समझिए। रिपोर्ट में कह रहे हैं ये कि गांधी जी द्वारा दिए गए भाषण, ठीक है, रिपोर्ट में शामिल कर लिए इन्होंने। इन्होंने कहा कि जो स्थानीय अधिकारियों से गांधी जो अपने भाषण में कहते थे स्थानीय अधिकारियों से कि अंग्रेजों की नौकरी को छोड़ दो और हमारे आंदोलन में आके जुड़ जाओ, तो ये पूरी की पूरी बातें लिखी। और इसके अलावा फिर ये वसना नाम के एक गांव में गए गांधी जी, वहाँ पे ऊंची जाति वाले लोगों को उन्होंने संबोधित करते हुए भाषण दिया। उसमें देखो उन्होंने क्या कहा, इसको समझना है लाइन को। इन्होंने कहा कि यदि आप स्वराज के हक में आवाज़ उठाते हैं तो आपको अछूतों की सेवा करनी पड़ेगी। अछूतों की सेवा मतलब जो निचली का ऊंची कास्ट के लोगों से कह रहे हैं, जो नीची कास्ट के लोग हैं उनकी सेवा करनी पड़ेगी। सिर्फ नमक कर या अन्य कर को ख़त्म कर देने से आपको आज़ादी स्वराज नहीं मिल जाएगा। स्वराज के लिए आपको अपनी उन गलतियों का प्रायश्चित करना होगा जो अछूतों के साथ की हैं, ठीक है। जो हमने मतलब कहने का मतलब है कि जो ऊंची कास्ट के लोग नीची कास्ट वाले लोगों के साथ जो छुआछूत वाला भेदभाव करते हैं, हमें उसका प्रायश्चित करना पड़ेगा। और इन्होंने कहा कि चाहे तुम किसी भी कास्ट के हो तुम्हें एक साथ आना पड़ेगा, यानी कि चाहे तुम किसी भी कास्ट के हो किसी भी जाति के हो एक साथ आ जाओ। फिर उन्होंने कहा हिंदू मुस्लिम पारसी सिख इन सबको भी एक साथ आना पड़ेगा, यानी जो सभी को धर्म का भेदभाव मिटाना है, सभी को जाति का भेदभाव मिटाना है, मिलकर मतलब अंग्रेजों के खिलाफ लड़ना है, तभी स्वराज मिलेगा। स्वराज मतलब स्वयं का राज, स्वयं के द्वारा शासन, आज़ादी, ठीक है, इस तरीके से आप समझ सकते हो। गांधी जी के आंदोलन में तथा उनकी सभाओं में अलग अलग जातियों के औरत और आदमी शामिल होते थे। बहुत सारे वॉलेंटियर थे, स्वयंसेवक समझ सको आप, ये राष्ट्रवादी उद्देश्य के लिए सामने आ रहे थे और कई सरकारी अफसरों ने अपने पदों से इस्तीफा दे दिया। ठीक है, अब यहाँ पे आपको एक पॉइंट याद रखना है कि महात्मा गांधी के सपोर्ट में तो बहुत सारे लोग आ रहे हैं, लेकिन एक मैगजीन है टाइम जो कि अमेरिका की है, ये महात्मा गांधी का मजाक उड़ा रही है। अब मजाक कैसे उड़ा रही है ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है पॉइंट आपको समझने हैं। तो देखिए कैसे मजाक उड़ाया जा रहा है। ये जो अमेरिका की टाइम मैगजीन है ये गांधी जी की कद काठी पे हंस रही है, यानी उनका जो शरीर है या उनका जो मतलब देखने में कमज़ोर लगते हैं, वो कपड़े बहुत ही साधारण पहनते हैं, ठीक है, और लाठी लेके चलते हैं, तो जिस तरीके की उनकी कद काठी है उसको देखकर ये इनको हंसी आ रही है टाइम को। टाइम जो मैगजीन जो भी पत्रिका थी, पत्रिका ने उनका मजाक उड़ाते हुए क्या लिखा कि ये इनका शरीर जो है वो तकुए जैसा है, इनके मकड़ी जैसा पेडू है, इस तरीके से मतलब उनका मजाक उड़ाया गया। और जब नमक यात्रा शुरू होने की बात चली थी तो इस मैगजीन ने ये लिखा था कि हमें तो शक है कि ये नमक यात्रा कभी पूरी हो भी पाएगी या नहीं। वो तो कह रहे थे कि महात्मा गांधी जो हैं वो दूसरे दिन पैदल चलने के बाद ज़मीन पे पसर जाएंगे, यानी कि इनको यकीन नहीं था कि महात्मा गांधी अपनी यात्रा को पूरा कर पाएंगे। लेकिन समझिए क्या क्या हुआ बाद में, इस मैगजीन का को विश्वास नहीं हो रहा था जब या यात्रा पूरी हुई। तो मैगजीन क्या लिखती है कि मरियल साधु के शरीर में और आगे जाने की ताकत बची है, मतलब ये इस इनको विश्वास नहीं हो रहा कि मरियल साधु के शरीर में आगे जाने की ताकत कैसे बची हुई है, वो इतने कमज़ोर हैं। एक हफ्ते में पत्रिका की जो सोच थी वो बदल गई। इन्होंने क्या लिखा कि इस यात्रा को भारी जन समर्थन मिल रहा था, यानी जनता का समर्थन मिल रहा था। अंग्रेज इससे बेचैन हो गए थे। गांधी जी एक ऐसे साधु और एक ऐसे राजनेता थे जिनको सलामी देने के लिए ईसाई के खिलाफ जो सलामी देने के लिए ईसाई के खिलाफ ईसाई तरीकों का वो हथियार की तरह इस्तेमाल कर रहे थे, यानी अंग्रेज़ों के खिलाफ अंग्रेज़ों का ही कुछ तरीका अपना रहे थे। तो ये कुछ कहा जा रहा है ऐसा। अब आगे देखिए संवाद, इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ से भी बनता है। ये जो नमक यात्रा हुई यहाँ से तीन पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। पहला पॉइंट ये बन जाता है कि ये जो यात्रा थी इससे महात्मा गांधी दुनिया में बहुत प्रसिद्ध हो गए, क्योंकि यूरोप की और अमेरिका की जो मीडिया थी वो बहुत ज़्यादा महात्मा गांधी के बारे में छाप रही थी, महात्मा गांधी के बारे में दिखा रही थी, ठीक है, तो काफ़ी फेमस हो गए थे। दूसरा क्या हो रहा था कि इस दौरान औरतों की हिस्सेदारी बढ़ी, यानी कि पहली राष्ट्रपति राष्ट्रवादी गतिविधि थी ये जिसमें महिलाएं जो थी उन्होंने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, क्योंकि एक महिला थी जिनका नाम था कमला देवी चट्टोपाध्याय। इन्होंने महात्मा गांधी को समझाया कि ये जो अपना आंदोलन है इसको केवल पुरुषों तक सीमित मत रखो, बल्कि महिलाओं को भी शामिल करो, ठीक है। तीसरा जो है यहाँ पे पॉइंट जो है गलती से गलत टाइप हो गया है, इसको मैं बदल देता हूँ। आप देखिए इसको कहते हैं अंग्रेजों में भय। तीसरा पॉइंट जो होगा वो होगा अंग्रेजों में डर।
अंग्रेज़ों को एक बात समझ में आ गई थी इस namak aandolan के बाद कि अब अंग्रेज़ों का राज भारत में ज़्यादा दिन तक नहीं टिकने वाला, यानी कि अगर ज़्यादा दिन तक शासन करना है तो भारतीयों को भी सत्ता में हिस्सा देना ज़रूरी है। अंग्रेज़ इस बात को समझ चुके थे। अब जब अंग्रेज़ इस बात को समझ चुके थे तो ऐसे में ही अंग्रेज़ों ने कहा कि क्यों ना हम इन भारतीयों से बात करें। तो गोलमेज सम्मेलन कराया गया लंदन में, ठीक है। इस सम्मेलन में भारतीयों से बात करने का प्रयास किया गया। देखते हैं, पहला जो गोलमेज सम्मेलन हुआ था ये हुआ था 1930 में। तो पहला गोलमेज सम्मेलन जो हुआ इसमें देश के प्रमुख नेता जो थे वो शामिल नहीं थे, क्योंकि आपको पता है महात्मा गांधी जेल में थे। अब महात्मा गांधी एक महत्वपूर्ण नेता बन चुके थे उस समय में, अब वो जेल में हैं तो वो कैसे इसमें शामिल होंगे, ठीक है। 1931 में गांधी जी को जेल से आज़ाद कर दिया गया। तो अगले महीने वायसराय जो थे इरविन, उनके साथ इनका इनकी मीटिंग हुई। तो यहाँ पे एक समझौता हुआ जिसको कहा जाता है gandhi irvin samjhuta। याद रखें, gandhi irvin samjhuta, ठीक है। पहला गोलमेज सम्मेलन असफल हुआ, कोई फायदा नहीं हुआ। फिर ये gandhi irvin samjhuta क्या हुआ है इसको समझिए। इसमें कुछ शर्तें थी। ये कहा गया भाई, अंग्रेजों ने कहा कि तुम अपने आंदोलन को वापस ले लो। इन्होंने बोला ठीक है, ठीक है। इन्होंने कहा कि हमारे सारे कैदी जो हैं उनको आज़ाद कर दो और जो तट वाले इलाके हैं वहाँ पे नमक उत्पादन जो है उसकी हमें परमिशन दे दो। तो ये बातें यहाँ पे शर्त रखी गई थी। तो गांधी और इरविन के बीच में समझौता हो गया। लेकिन इस समझौते से बहुत सारे राष्ट्रवादी जो थे, जो रेडिकल राष्ट्रवादी थे, यानी कि जो कट्टर राष्ट्रवादी थे, वो बहुत नाराज़ थे। उन्होंने कहा कि गांधी जी ने समझौता तो कर लिया, लेकिन आज़ादी, भारत की आज़ादी की कोई बात नहीं हो पाई, यानी आज़ादी का आश्वासन नहीं ले पाए। अब आज़ादी के आश्वासन में यहाँ पे समझो, ध्यान से समझो इस पॉइंट को कि इस ये जो ऊपर जो समझौते हो रहे हैं इसमें कहीं पे भी आज़ादी की बात नहीं है, इसीलिए ये लोग जो थे वो नाराज़ थे, ठीक है। तो ये था हमारा Part-2। Part-2 में हमने पढ़ लिया गोलमेज सम्मेलन 1 तक, गोलमेज सम्मेलन 2 आगे वाला सेकंड जो सम्मेलन है उसको हम पार्ट 3 में पढ़ेंगे और आगे देखेंगे। देखिए ऐप डाउनलोड कर लो, टेस्ट का जो शेड्यूल है ये आपके सामने है। जियोग्राफी का सैटरडे को, पॉलिटिकल का संडे को, हिस्ट्री का ट्यूसडे को और इको का फ्राइडे को टेस्ट आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो जैसे कल फ्राइडे है तो कल आपको इको का अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके आपको होगा, लेकिन यहाँ पे कोई फिक्स टाइम नहीं है। ब-, बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं किस टाइम आएगा, तो टेस्ट आप ऐप को सर्च करते रहो, किसी भी टाइम आपको अवेलेबल हो सकता है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को। जय हिंद, जय भारत।